जिसका मुझे था इंतिजार मिलने का दिल था बेकरार तो चलिए दोस्तो आज एक लास में आप सभी को अलफाबिट से मिलवाने वाले हैं इससे ही मिलने का दिल बेकरार था वो घड़ी आ गया है तो दोस्तो एक लास उन सारे विद्यार्थियों के लिए हैं जिन विद्यार्थियों को अलफाबिट समझ में नहीं आता है जिन विद्यार्थियों को अलफाबिट समझ में आता है वो विद्यार्थियों को न देखे चुकि इतना बेसिक से बताएंगे कि जिसको साफे समझ में नहीं आता है वो पूरा समझ लेगा तो चलिए एक दम फिल देखर बताएंगे फिल आ जाएगा अगर दोस्तों इस वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों में जरूर सेयर करिएगा और कमेंट्स में लिखें कि वीडियो आपको कैसा लगा तो चलिए सबसे पहले अलफा बिट में अक्षरों की संख्या दोस्तों 26 होता है अब देखेंगे अलफा बिट में कौन कौन से अक्षर होते हैं आए एक नजर डालते हैं तो लिखेंगे अब एक बात दिखिए एक दम गहुण बात बता रहा है एक दम दिमाग खोल कर वीडियो को देखेंगे तो मजा से आपको समझे में आएगा देखिए जो ए है एक नमर पर है एक बायत तरफ से एक बात आवरी समझ जाईए इधर से चलेंगे तो एक बायत तरफ से चल रहे हैं आज इसको इंगलिस में लेट बोलते हैं और इधर से चलना होगा तो भई ये इसको दाहिना बोलेंगे और दाहिने के लिए इंगलिस में लेट का प्रियू करते हैं राइट का प्रियू करते हैं सोरी और हमें इधर से चलना होगा तो ये दाहिना होगा दाहिने डिरेक्शन होगा अब ध्याहां से दिखीगा बाएं से जो ए होगा एक नमर पर होता है बी दो नमर पर एतिन नमर पर चार पांच छो शाथ आठ नौव दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंद्रा सुल्ला सत्रा अठारा उन्निस बीस एकिस बाईस तेरा 24 25 26 अब एक बाद समझें खतरनाक बात पुछेंगे एकदम मज आएगा अगर इधर से चलेंगे तो समझें कि बाएं डाएरिक्शन से चल रहे हैं अगर इधर से आ रहे हैं तो समझें कि दाहिनी तरफ से चले हैं अब एक बहुत बढ़ा सवाल करते हैं मतब्याइं सर आप आपका भी हो जाएगा तो आएए इधर से भी पुछेगा तो आएए यहां पे दाहिने से पुछेगा तो इपहिला स्थान पर होगा अब एक कमाल की बात बताएंगे दोस्तों कमाल की बात अगर मालते हैं कि भाया सबसे पहले माले जी की पेपर अलफाबेट से कोचन करता है तो आप यह लिखेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा आपको याद होनी चाहिए कि बाएं से जो अक्षर है कितने नम पर है या दाहिने से जो आड है कितने नमर पर है तो दोस्तों याद करने का हई देखे देशी फर्मूला सबसे पहले ट्रीक 1 बता रहें हैं नजट डाल कर देखिएगा यहां पर एक ट्रीक बता रहे हैं इस ट्रीक को याद रखीगा इजोटी इजो इजोटी अब यहां पर दिखिए जो हमने लिखे इजोटी तो दोस्तों 5 के पहरा से सुरू करिए तब 5, 10, 15, 20, 25 तो दोस्तों यहां पर समझे इस बात को यह 22 सी दाय तरफ के लिए बताए बाय से दाय तरफ के लिए जब हम बाय से चलेंगे तो यहां पर ट्रिक बताए जोटी तो दोस्तों जो अलफाबिट में अक्षर ई है देखिए पांच नमर पर होगा और यहां पर देखिए ए कितने नमर पर है जी पांच नमर पर जो जे है वो देखिए 10 नमर पर है ठीक है जो ओ है 15 नमर पर है जो टी है 20 नमर पर है और जो य है 25 नुमर पर है तो दोस्तों तो से तिन बार आप चिलाएंगे किसी कान में उप सबहभरा फिर आफसेड रगा किसे कान में अपने दिमाग में याद करने नहीं अपने दिमाग में या बाते इता ये यह तो दोस्तों यहां पर आपको यादे रहेगा कि एक नमर पर आता है एवन क्यों कहता है न कि आगा E 1, A 1, मत्या, A एक आग, नमर पर B 2, लोग बहुते है हैं न, B2, B2, लाष्ट में 2 आता है, C, आपका 3 नमर पर आता है, D, आपका 4 नमर पर, अब E के लिए है, अब भीअ, यहाँ पर देखे, F के लिए, तो हम क्या करींगे, घया करें और नेचे के लिए लिए लिख देग़ और नीचे से ऐसे मिला देंगे तो जैसी से मिलाएंगे तो यहाँ पे देखा आपको दिखाई दे रहा है इस तरीके से जो अभूगा चैंच नोर में पर हो गा एक डो में लुलीपवद में आगे दिख्याइब यहां तक हमें आपको याद करा दियो ऍपत hop जी के लिए देखी है तो जो जी से लाइन खिच देजीए तो यहां पर आपको 7 दिखाई देगाकर जिसे falls यह ऐसे लिए बना बूर दीजीएगा तो बताइए एक आपको कैसा दिखाई देगा आठ जैसा तो एच आठ नमबर पर आता है आई के लिए देखिएगा यहां पर आई देकर यहां पर आई और ऐसे घुमा देजीए तो आपको नाइन दिखाई देने लगेगा दस के लिए तो इस जोटी में आहीं जाएगा और इस तरीके से आप इन सारे चीजों को याद कर सकते हैं और भी लास्ट में देखिए यू भी डॉब्लू तो याद रखेगा 21-22-23 यू भी डॉब्लू अल्टर भाइलेट अल्टर भाइलेट इस याद रखे 22-23 पर होता है और यहां पर तो आपको प्राग में आ गया होगा अब देखिए जो एस होता है 29 अब जैसे 29 बोली 29 अंत में सारा है तो समझे कि इसका कोड़ कितना हो जाएगा उनईस हो जाएगा ने भाइया इस तरीके से लगवग आपको पूरा यहां पर बता दिये एकदम बढ़िया से अब एक यहां पर ऐसा बात बताएंगे कि आप कहेंगे सरीत खतरनाक बता बता दिये भाइया अगर एम अक्षर को ले लिया जाए एम अक्षर को ले लिया जा है तो बाई और से तेरावा और दाई और से चोधावा तो कहने कारते कि बाई और से तेरावा और दाहीं और से चोधावा का जो यूग होगा एक कितना है जी 27 है कितना है 27 है आप इसमें से कोई भी अलफःबेट ले लेजिए, 2 और से देखिए कितना है 14, और यह दाहिने तरप से कितना है 13, दोनों को जो रेंगे, तो फिर आपको क्या मिल जाएगा, 27 मिल जाएगा, कितना मिल जाएगा, 27, आप किसी अलफःबेट को 2 और से, दाई और से, उसका यूपफल निकालेगा, आ अपर भी निकाल कर देखेर सताइस से मिलेगा और यहां पर हम आपको समझा रहे हैं कि इसका अर्थ क्या है यहां से वर्दमाला का दाहिने से या दाएं से बिस्वा अक्षर क्या होगा बिस्वा अक्षर क्या होगा अब सुनिए यह तो कोश्चन बहुत असान है लेकिन आपको बनाने में लग जाएगा दू मिनट ऐसे लिखिएगा तो हमें कैसा ट्रिक बताएंगे कि जादू है नसा है इतना कोई से असान है तो यहां पर देखिए अंग्रीजी वर्दमाला का दाएं से बिस्वा अक्षर क्या होगा भया अब आप अंग्रीजी वर्दमाला का दाएं से पुछा है तो इधर से चलेंगे बिस्वा पर आएंगे तो आपका आंसर क्या होगा जी जी और यही रा राइट आंसर यहां पर लिखा है तब बता दिए डाइरेक्ट अगर नहीं लिखा होता तो भाईया उल्टा चलने में तो आपड़ी प्रोब्लेम होता है कपा धत्राय से बैठी जाते कहते कि अरे प्रिब्बा पस्ता असान कुझा हा नहीं रहा है तैम नीकल जा रहा है बगिस्को बनाने की सुंदर स्टाइल है कोता है कि अंग्रेजी वर्नमाला का दाएं सेे विश्वा अक्षर क्या होगा तो हम लोग दाएं से देख लिए विश्वा अक्षर तो विश्वा अक्षर क्या था जी था अब सुनिए हम चाहे तो यहां पर देखे ट्रिक्स से बना सकते हैं अगर आपको दाएं से दिया है अगर बाएं से निकालते हैं कि बाएं से क्या होगा तो भईया 27 में हमें कितना में देखे 27 में इस 20 को घटा दीजीगा तो साथ आएगा और 22 से देखे नहीं तो आपका जी आ गया की नहीं जी आगया की नहीं कितना सान है दाय से पुछ देगा कि एक कई स्वा है अब दाय से देखेने के बजाए हम 22 से देखेंगे लेकिन 27 में घटा लेंगे जोड कोट आएगा उसके सामने देखे लें कौन साल्फाबेट का लेटर है इस तरीके सा बना सकते हैं एक और देखीगा क कहता है कि अंग्रेजी वर्णमाला का दाय से अंग्रेजी वर्णमाला का दाय से 25 अक्षर 25 अक्षर कौन सा है अब बताईए इस का अंसर क्या होगा तो 25 अक्षर क्या होगा जी बी होगा यहां पर आपके सामने है तो देखर बता दिए आट्रिक चाहिए तो देखें ट्रिक क्या होगा भाईया थोड़ा ध्यान से यह तो दाहिने से 25 वा बोला है अगर 22 से आपको लिखना होगा तो 22 से लिखने के लिए 27 में जो दिया है उसको घटा दिए 25 तो दोस्तों 27 में 25 निकाल देंगे तो दू हो जाएगा और 22 से दूसरा क्या हो जाएगा बी हो जाएगा देखें आंसर आ गया कितना आसान कोचल है आए एक दो और बताते हैं सिद्धे खोपणी में जाएगा सिद्धे खोपणी में हम कहें कि अंग्रेजी वर्णमाला में अंग्रेजी वर्णमाला में 22 सब किर दे रहे हैं 22 से 21 21 21 21 21 21 21 22 21 21 22 22 22 20 22 22 22 24 24 25 25 25 25 25 26 यह बात आपको समझ में आया होगा, आईए, अगर बाये दाएं की कहानी कहेगा एक प्रोब्लेम में, तो कैसे बनाएंगे, उसके लिए ट्रिक बता रहे हैं, देखते रहे, भईया, एक ये कोचंट में बाये और दाएं की बात करेगा, या दाएं दाएं की बात करेगा, बा तो दोनुई स्थिती में हम घटाएंगे, भाया lift टू lift की बात करेगा, right टू right की बात करेगा, मतब समान जाती, देख समान जाती, तो जब समान जाती का बद हुआ तो घटाएंगे, तो direction कहाँ से देखेंगे final, तो direction यहाँ पे lift है, तो lift से देखेंगे, और इसमें final direction कहां से देखेंगे, यहां पर सबसे पहले right है तो हम right से देखेंगे, इस बात को दिमाग में डाल लिजिए, अब कहिए sir, अगर lift to right दिया हो, या right to lift दिया हो, तो देखिए यह अलोग जात का है, इसलिए यहां पर हम जोरेंगे, और जो final हम direction चिक करेंगे, answer दे left है, तो हम left से count करेंगे, और इसमें यहां पर right है, तो हम right से count करेंगे, इस तरीके से यह बाते आपको समझ में आ गया होगा, तो चलिए इस पर कुछ कोचन लेकर आते हैं, देखिए, खतरनाक तरीके से बताएंगे, सिध्ये आपका brain में जाकर समा जाएगा, देखिए, ए यहां पर कुछन को बनाते हैं, अभी एक ट्रिक बताए थे, कि अगर left to left की बात कहेगा, या right to right की बात कहेगा, तो हम घटाएंगे, आप final direction यहां पर left है, तो left से देखेंगे, और यहां पर right है, तो right से देखेंगे, लेकिन left to right कहे, या right to left कहे, तो इस स्तिती में हम जोरे देखेंगे, फाइनल डारेक्शन यहां पर पहले left है, तो left से देखेंगे, और यहां पर right है, तो हम राइट से देखेंगे, आए इसी लोजिका इस्तमाल पर इस कोचन को धोते हैं, बहुत प्यारा सा कोचन है, बहुत प्यारा सा आपका दिल जीत कर देखर चला जाएगा, कहता है कि वर्दमाला क्रम में, बाइं से अठोए, और खरो के दाएं का दस्वाक्षर कौन सा होगा, क्या आप बता सकते हैं, और इसका मार्फर घुबन आप ठोड़ सकते हैं, देखें बाइं और दाएं की बात किया है, तो भया, बाइं और दाएं की बात कहेगा, तो बाइं से आप अठाडवा नमर देखें लिजिए, तो बाइं से जो आपका अठाडवा नमर होगा, वो क्या हो जागा जी, बाइं से देख रहे हैं, तो आर होगा, तो पहिला अप्शन सही हो गया, पहिला अप्शन क्या हो गया, जी, सही हो गया, इस तरीके से देखें कित दाया बोला है यहां पर भी दाया बोला है तो दाया दाया की बात कहेंगा तो हम क्या करें हटाएंगे दोनों नम्रों के वीच तो यहां पर दिखिएगा 18 में से हम एक गारा निकाल लेंगे तो भाईया जब 18 में से गारा निकालेंगे तो साथ आएगा और यहाँ पे देखिए पहला डायरेक्शन क्या है दाया दिया है दाया दिया है तो दाहिने से साथे वस्थान पे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो दाहिने से आपको बताना होगा कि सातवा अक्षर कौन सा होगा वही आंसर होगा आइस के लिए देखिए आप ऐसे भी कर सकते हैं अगर बाय से कौन सा होगा तो यह यानि 27 में हम 7 घटा देंगे तो 20 होगा आप जो 20 होता है आप परहेंगे अभी बताएतें कि जो टी जो टी तो हई 5, 2, 15, 20, 25 तो जो 20 होगा वो टी नमर पर होगा आंसर क्या होजेगा टी बन गया यह आप दाहिस से देखिएगा तो दाहिस से आईए ना 27 नमर पर आप पर टी है तो आप जिस तरीके से बनाना चाहते है है आप उस तरीके से बना सकते है आए अगला कोचन कहता है आए यहां से इसको हटाते हैं पहले मिलेंगे तुम से तो बताएंगे कितना नफरत है हमें आए ती नमर कोचिन कहता है वर्ण माला को उल्टे क्रम में लिख दिया जाए अर्रे भाईया उल्टा जिड से सुरू किया जाए आए पर जाकर लाष्ट किया जाए अंगरेंजी वर्ण माला को उल्टे क्रम में लिख दिया जाए तो बताएंगी दाएं से यहां पे दाया दिया है और यहांप रभाया दिया है तो पहले जो रिजी क्या होगा भया क्या होगा जी सोला होगा और यहां पे अंग्रेजिय वर्रमाला को उल्टे करबे बोला है तो यहां पे जो दाएं दिया है ना दाएं तो हम दाएं से नहीं देखेंगे हम पहले दाया से देखते थे जो पहले दीता था उस से दिखते थे जब और न हमालाए गुए और मह histi सो जीता थो आउं यहां पे पहले स्सक्राइबस की हिएगा तो हम आ हम में लिखा गया है Тоow बताएं की 22 मmore 25 की या होगा और देखिए बाएंग से न या डृत तो आंं outra में दिया खोरगêsेक्राइब दीतो गटाएंगे तो अविट्यमत से साथ जाएगा तो कि नि कितता आप 27 में, आप 27 में 8 घटा लीजिए, तो 19 हो जाएगा और तो 22 तरफ से 19 क्लास्ट्र में एस आएगा, तो यहां पर भी देख लीजिए, एस आ गया, बना सकते हैं, आगे दिखिए, अब यहां पर देखिए, एक खतरना क्लास्ट्र में पहुंच दिया है, तो होता है कि यद O-N-M-L-K-J-I-H-G, कितना होगा है, G-F-E-D-C-B-A, अब उसके बाद लिखते हैं जागे से, P-Q-R-A-T-U-B-W-X-Y-Z, अब बाता है कि यदि अंग्री जीवर माला में, सुरू के पंद्रयक छुरों को उलट के करम में लिख दिया जाए, तो बताएं कि दाय से बरहवा, अक्छर के बाएं, अब देखिए, यहां पर दाया-बाया की खेल है, दाया-बाया, दाया-बा बास 9, तो बारे 9, 21 हो जाएगा, तो कहता है कि यहां कि यहां पर दाया से बरावी अक्छर के बाय का नव अक्छर ज्यांत करें, तो यहां पर फ़ला अक्छर क्या देखिए, दाया-दाया, तो दाया-चर, पांश, साट, आठ, नो, दा-दा, सिंग्ष, गारा, बारा, ते काम करते हैं चलो आपका आंसर मिल गएगा इस तरीके से आपको इस वीडियो जरूर समझे माया होगा दोस्तों में लिंक को जरूर स्यर करिएगा